नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल पर। तो दोस्तों, रीट शिक्षक भर्ती 2022 को लेकर इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं रीट शिक्षक भर्ती की सभी शिफ्ट की आंसर की को लेकर। आज दोस्तों आपका हिंदी का एग्जाम समाप्त हो जाएगा जो पहली पारी में होगा। इसके बाद दोस्तों कोई भी एग्जाम नहीं है, लगभग सभी पेपर हो चुके हैं। आंसर की कब तक आएगी दोस्तों और रिजल्ट को लेकर क्या अपडेट है, रीट शिक्षक भर्ती का रिजल्ट कब आएगा दोस्तों, कितने अंक तक के आपको इसमें बोनस मिलेंगे। बोनस अंक दोस्तों ऑब्जेक्शन वाले क्वेश्चनों पर दिए जाते हैं। लेवल फर्स्ट में लगभग दस प्रश्न ऐसे हैं जहां पर आपको दोस्तों बोनस अंक मिल सकते हैं, क्योंकि उन पर ऑब्जेक्शन लगाया जाएगा। दस में से कम से कम सात से आठ अंक आपको बोनस अंक दिए जाएंगे। इसके अलावा लेवल टू में दोस्तों अलग अलग विषय में अलग अलग बोनस अंक मिलने वाले हैं। किसी विषय में दोस्तों आपके दो से तीन अंक के भी बोनस अंक हैं, क्योंकि सभी दोस्तों सब्जेक्ट में दो से तीन क्वेश्चन आपके यहाँ पर दोस्तों गलत हैं। तो चलिए दोस्तों आपका ज़्यादा समय न लेते वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो ये आज अपडेट दे सकते हैं दोस्तों, बेरोजगारों को बोर्ड की आंसर की का इंतजार है, कट ऑफ के बदलेंगे समीकरण। जी हाँ दोस्तों, आंसर की आने के बाद कट ऑफ में गिरावट भी आपको देखने को मिलेगी। अंग्रेजी विषय के सवाल आसान योजनाओं से उलझे, हिंदी में शिक्षण विधियों के सवाल काफ़ी आसान थे दोस्तों। दो प्रश्न बाद नेगेटिव मार्किंग का दिखेगा असर। तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती परीक्षा के पैटर्न में इस बार बदलाव हुआ है। पहले रीट के अंकों के आधार पर अभ्यर्थियों का चयन किया जाता था, इस बार दोस्तों मुख्य परीक्षा का आयोजन किया गया है। परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग होने की वजह से कट ऑफ में कई बदलाव आपको नजर आएंगे। नेगेटिव मार्किंग दोस्तों इसमें काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट डालने वाली है। वहीं दोस्तों रिजल्ट को लेकर बात करें तो रिजल्ट आपका अप्रैल तक आएगा। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अप्रैल के अंत तक परिणाम जारी हो जाएगा। तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती की परीक्षा जो आज आखिरी परीक्षा है दोस्तों, जो हिंदी की पेपर है, उसके बाद आपका आंसर की जारी करने का कार्य बोर्ड के द्वारा किया जाएगा और पंद्रह दिन के अंदर ही बोर्ड आंसर की जारी कर देगा। तो दस मार्च से पहले ही दोस्तों आंसर की जारी हो जाएगी। इसके बाद आपका दोस्तों अप्रैल के अंतिम सप्ताह तक, मतलब बीस अप्रैल के आसपास इसकी दोस्तों रिजल्ट जारी करने की प्रक्रिया की जाएगी, क्योंकि आंसर की आने के बाद आपको ऑब्जेक्शन लगाए जाएंगे छात्रों के द्वारा। मैंने शाम को एक वीडियो डाली थी जिसमें जितने भी प्रश्न हैं जिन पर ऑब्जेक्शन लगाए जा सकते हैं उनकी मैंने आपको लिस्ट बताई थी और आप उन ऑब्जेक्शन उन प्रश्नों पर लगा सकते हो। वहीं दोस्तों परीक्षा खत्म होने से पहले डेढ़ सौ प्रश्नों का पेपर पुलिस के पास कैसे आया, फर्जी कैसे बताया। जी हाँ दोस्तों, जो पेपर लीक हुआ था उसको यहाँ पर प्रेस नोट जारी करके बता दिया था कि पेपर लीक फर्जी निकला है ग्यारह बजे के उनसठ मिनट पर, जबकि बारह बजे तो पेपर ही छूटा था लेवल फर्स्ट का। तो इसकी भी जांच की जाएगी। परीक्षा के बाद पेपर आया, उसको आरोपियों से मिले पेपर से मिलान कैसे किया, एस एच ओ खोजा और परीक्षा के बीच सेंटर पर एस सी जी को भेजा था, सरसरी नज़र से पेपर देखकर मिलान किया है। तो ऐसे में पेपर लीक को लेकर भी दोस्तों अब दोबारा से यहाँ पर छात्रों के द्वारा मांग की जा रही है कि अच्छे से जांच की जाए, परीक्षा से पहले पेपर बाहर आना, बीच परीक्षा में किसी का अंदर जाना, ये सब नियमों के विरुद्ध है। तो फिर बीच परीक्षा में कैसे उन्होंने ये पता किया कि जो पेपर हैं वो फर्जी हैं, यानी कि जो पेपर लीक हुआ है, डेढ़ सौ क्वेश्चन मिलान किए हैं वो फर्जी हैं। तो इसकी भी जांच होगी दोस्तों, और आगे भी आपको अपडेट करूंगा इससे रिलेटेड अपडेट के लिए। कट ऑफ को लेकर मैं चैनल पर पहले भी वीडियो आपके लिए डाल चुका हूं। तो दोस्तों आंसर की आपकी पंद्रह दिन में आ जाएगी। कुछ क्वेश्चन हैं दोस्तों जो मैंने आपको कल वीडियो में बताए थे, जिन पर ऑब्जेक्शन लगाए जाएंगे। इनमें किसी में दो ऑप्शन सही हैं, किसी में तीन सही हैं, किसी में एक भी सही नहीं है दोस्तों। तो ये लेवल फर्स्ट की कट ऑफ है दोस्तों, और आंसर की आने के बाद कट ऑफ में बदलाव भी होगा। जनरल कैटेगरी में संतानवे से सौ परसेंट, ओबीसी में चौरानवे से छियानवे परसेंट, एमबीसी में नवासी से बयानवे परसेंट, ईडब्ल्यूएस में भी इतने ही नवासी से बानवे और चौरासी से छियासी, एससी एसटी में अस्सी से बयासी, विडो में पैंसठ से सत्तर और डिवोर्स में सत्तर से पिचहत्तर क्वेश्चन अगर आपके सही हैं, आप भर्ती की दौड़ में शामिल रहेंगे। दोस्तों नंबर निकालने हैं तो आप इसमें दो का गुणा करके अपने नंबर भी निकाल सकती हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।